Hello everyone, welcome to wifistudy which part of Unacademy group. दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के 20 क्वेश्चन और ये एक डेली क्विज होने वाली है। आप इसमें अपना स्कोर देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के साथ में भी शेयर कर देना। और टेलीग्राम अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो सौरभ मलिक ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इस टेलीग्राम पे दोस्तों आपको 5000 एम सी क्यूज़ की पीडीएफ मिल जाती है, Unacademy की सभी फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाते हैं। Unacademy की फ्री क्लासेस के टाइमिंग है दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे। दोस्तों Unacademy प्लस पे आपको लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं जो कि Unacademy प्लस पर आपको मिल जाते हैं। अगर आपने अभी तक Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किया है तो आप जिस भी कैटेगरी में ज्वाइन करना चाहते हैं, आप खुद ज्वाइन करें, आपका कोई दोस्त ज्वाइन करता है तो आप ये स्टडी टेन कोड अप्लाई करा दी आ, करा दीजिएगा, क्योंकि इससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और सभी कैटेगरी में एप्लीकेबल है। तीस जनवरी को दोस्तों कॉम्बैट होने वाला है, इसमें एनरोल नहीं किया तो एनरोल कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे सैमसंग का मोबाइल, जे बी एल के हेडफोन और अमेजोन वाउचर मिलने वाला है। और जब इसमें एनरोल करेंगे तो इसमें भी आप लोगों को स्टडी टेन कोड अप्लाई कर देना है। छब्बीस जनवरी से दोस्तों कोर्स स्टार्ट हुआ है सफलता बैच SSC कैटेगरी में, और इसमें ट्वेंटी फोर मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है वो थ्री ट्वेंटी फाइव पर मंथ आपको मिल रहा है और बारह महीने का सब्सक्रिप्शन आपको five forty two per month मिल रहा है। और जैसे आप ये कोड अप्लाई करते हैं तो टेन परसेंट का और डिस्काउंट मिल जाता है, यानी कि काफ़ी सस्ते में आपको Unacademy पर SSC कैटेगरी कंप्लीट तैयारी कराई जा सकती है। आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और सभी टेस्ट फ्री है, आप इनमें भी एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, पहली बार माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की गई थी किस वर्ष में, ये आप लोगों को बताना है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर होने वाला है that is option D, यानी कि नाइनटीन फिफ्टी थ्री में चढ़ाई की गई थी। देखिए अगर आप लोगों को ना किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होता है ना तो कमेंट बॉक्स में बता दिया करें, इससे और अच्छी प्रैक्टिस होती है। दोस्तों क्वेश्चन है, हेली का धूमकेतु भारत में कब दिखाई देता है? तो ये देता है दोस्तों एवरी सेवेंटी सिक्स ईयर्स, ठीक है, प्रत्येक छिहत्तर वर्ष बाद। तो ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित क्रिकेटरों में से कौन एक चमकती ब्लेड के बोनवेचर नामक उपन्यास के लेखक हैं? तो ये बताइएगा गाइस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सर गारफील्ड सोबर्स, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस अम्लीय है?
तो कौन सी गैस दोस्तों अम्लीय है? Which of the following gases is acidic? तो right answer is carbon dioxide. तो ये आप लोगों को याद रखना है, डी राइट आंसर हो जाएगा। शिक्षक दिवस खाली स्थान की याद में मनाया जाता है। तो teachers day celebrated in memory of doctor Radhakrishnan की याद में मनाया जाता है दोस्तों, ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों क्वेश्चन है, बीजक महान कवि खालिस्तान की कविताओं का संग्रह है। तो बीजक महान कवि खालिस्तान की कविताओं का संग्रह है। तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है कबीर। ठीक है, कबीर की किताबों का संग्रह है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, निम्नलिखित में से किस मुद्रा का रुपए के संदर्भ में उच्चतम मूल्य है? तो उच्चतम मूल्य है ये आप लोग जरा बताइएगा। बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पाउंड। ठीक है, यानी कि D is the right answer. Question है, मोहन बागान खालिस्तान में एक प्रसिद्ध टीम है। तो Mohun Bagan is a renowned team in, तो ये फुटबॉल की uh, प्रसिद्ध टीम है दोस्तों, ये आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन है, मुगल रोड प्रोजेक्ट लिंक होगा कहाँ से कहाँ लिंक होगा दोस्तों ये? तो ये पठानकोट विद श्रीलंका या सॉरी श्रीनगर, तो श्रीनगर के साथ Pathankot, Pathankot with Srinagar right answer होगा। तो प्लीज़ इसको ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिमूर्ति के रूप में ज्ञात ब्रह्मा, विष्णु और महेश के तीन चेहरों के साथ मूर्ति कला दिखाई देती है। तो ये देती है दोस्तों एलिफेंटा गुफा में, यानी कि ऑप्शन हो जाएंगे डी राइट आंसर। क्वेश्चन है, खालिस्तान के बीच न्यू मूर द्वीप संघर्ष का मुद्दा है। तो न्यू म्यूर द्वीप जो है ये संघर्ष का मुद्दा है दोस्तों इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी होने वाला है। क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला भूमिगत परमाणु विस्फोट किया, कहाँ पर किया दोस्तों? भारत ने अपना पहला परमाणु भूमिगत विस्फोट किया पोखरण में, यानी कि बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, लो एस खदान निम्नलिखित में से किस समूह के स्थान सॉरी समूह में स्थित है? तो ये है आपका सिंहभूम और मयूरभंज और क्योंझर, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। दोस्तों किस वैक्सीन निर्माता ने अपने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के छोटे बच्चों और शिशुओं पर परीक्षण शुरू किया है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मॉडर्न, यानी कि D is the right answer. Question है बिल गेट्स के साथ जुड़ा हुआ है, तो Bill Gates is associated with, तो बिल गेट्स के साथ जुड़ा हुआ है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन है दोस्तों, अवध का आखिरी नवाब था, अवध का the last Nawab of Awadh was, तो अवध का आखिरी नवाब था दोस्तों वाजिद अली शाह। ठीक है, वाजिद अली शाह इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसलों की सही समूह है? ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद ही आंसर लगाइएगा दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसलों की सही समूह है? तो इसमें खरीफ फसलों की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर क्या होने वाला है आपका, देखिए चावल, बाजरा, मक्का और कपास। ठीक है ना, ये आपका राइट आंसर होगा भाई। नेक्स्ट है, झांसी को अट्ठारह सौ चौवन में ब्रिटिश भारतीय क्षेत्र में ले जाया गया। तो जरा आंसर बताइएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होने वाला है। गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है आपका डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। ठीक है, हड़प्पा का सिद्धांत इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, मृणालिनी साराभाई किस कला से जुड़ी थी? दोस्तों ये जुड़ी थी आपकी भरतनाट्यम से, यानी कि C is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, समुद्री भारत शिखर सम्मेलन 2021 के लिए कौन सा देश भागीदार देश था? तो 2021 के लिए दोस्तों आपको बताना है, ये आपका था डेनमार्क, तो ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए मैं आप लोगों को एक चीज़ इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, Unacademy पर मेरी दो क्लासेस हो रही हैं, एक तो दिन में ढाई बजे हो रही है और एक रात में ग्यारह बजे। दोनों ही क्लासेस दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप दोनों क्लासेस को अगर ज्वाइन करते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, यानी करीब करीब 200 क्वेश्चन आप सीख लेते हैं रेगुलर बेसिस और बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है पोल के थ्रू। तो आप इन दोनों क्लासेस को ज्वाइन कर ले कर लेना। अगर आपको पता नहीं है कैसे ज्वाइन करना है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना सौरभ मलिक ऑफिशियल, वहाँ पे दोनों क्लासेस की पीडीएफ और लिंक आपको मिल जाते हैं। वैसे आप ssc कैटेगरी में जाके सौरभ मलिक नाम सर्च करके भी क्लासेस देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पीडीएफ पे। Thank you so much, bye bye. और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.